पहले इनकी बातें सुन लीजिए थोड़ा सा। भैया एक ऐसा microphone बताइए ना जिसमें मतलब ऑडियो तो रिकॉर्ड हो लेकिन बैकग्राउंड नॉइज जो होता है बहुत डिस्टर्ब करता है, ये रिकॉर्ड ना होने तो फिर उसको एडिट करना पड़ता है। भग बुड़बक, ऐसा कोई microphone होता है कि मतलब नॉइज ना रिकॉर्ड होता, microphone बना किस लिए? मतलब नॉइज नहीं रिकॉर्ड होगा क्या, फिर क्या रिकॉर्ड होगा? मतलब अगल बगल में आप ट्रेन गुजारोगे, हवाई जहाज गुजारोगे तो नॉइज नहीं रिकॉर्ड होगा क्या? कैसी बात करता है यार। लेकिन हाँ, एक microphone है जो हम आपको दे सकते हैं, बिल्कुल नॉइज रिकॉर्ड नहीं होगा, ये वाला ले। और हाँ, एक बात ध्यान से, इसमें नॉइज नहीं रिकॉर्ड होगा क्योंकि ये microphone ही खराब है। नॉइज के साथ तुम्हारा वॉइस भी रिकॉर्ड नहीं होगा। तो हेलो गाइज, आप भी कुछ इसी तरीके से सोचते होंगे या फिर हम भी इसी तरीके से सोचते थे कि भाई एक ऐसा microphone मिल जाए जिसमें कि बैकग्राउंड नॉइज तो आए नहीं, मतलब महंगे से महंगे हो, पैसे खर्च कर देंगे, लेकिन वैसा ही microphone चाहिए जिसमें कि बैकग्राउंड नॉइज ना आए। तो इस तरीके से हम लोग बहुत पैसे खर्च कर देते हैं, लेकिन ये सही तरीका नहीं है। आज हम आपको इस वीडियो में वो सारे microphone के मतलब जो टाइप्स होते हैं वो बताएंगे, और वो जो टाइप्स हैं किन किन लोगों के लिए, मतलब किन तरह के कार्य करने वाले लोगों के लिए मतलब सही बैठता है। तो अगर आप वो microphone खरीदेंगे, ना कि कोई भी रैंडमली ऐसी खरीद लेंगे तो वो भी नॉइज आएगा, आपके लिए कंफर्टेबल नहीं होगा, आपके पैसे भी खर्च हो जाएंगे। लेकिन आप जान जाओगे कि हमारे काम के लिए कौन सा टाइप के microphone सही है लेना, तो उसके बाद आपका microphone सही से वर्क भी करेगा, मतलब आपके कंफर्टेबल के रहेगा और नॉइज भी कम आएगा। मतलब ऐसा नहीं कि कोई भी microphone ले लोगे तो नॉइज कम आएगा, आपको पता होना चाहिए कि हमें कौन सा microphone लेना है। तो आज हम इस वीडियो में यही बात करेंगे कि कितने तरह के microphone होते हैं। तो अगर आप microphone से रिलेटेड पूरा डिटेल वीडियो जानना चाहते हो तो ये वीडियो को आप पूरा देखिए, पता नहीं ये वीडियो कितनी लंबी होगी, लेकिन सारा चीजें आपको इस वीडियो में बता देंगे। और अगर आप microphone खरीदने जा रहे हैं तो आपके लिए तो और खुशी की बात है कि इस microphone मतलब इस microphone वाले वीडियो से आपको वो सजेशन मिल जाएगा कि आपको कौन सा microphone खरीदना चाहिए। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिसका हमारा नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता है। तो अब चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइज एक चीज़ वीडियो में बताना भूल गए थे कि अगर आप कोई भी इस सारे टाइप के microphone में अलग अलग प्राइस रेंज में अगर कोई भी microphone चाहिए तो मैंने अपने पसंद से जो भी बेस्ट microphone है अलग अलग प्राइस रेंज में अलग अलग टाइप में, तो उसका मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, अगर आप खरीदने में इंटरेस्टेड है तो एक बार चेक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले टाइप के जो microphone की बात करते हैं वो है Condenser microphone. अगर आप थोड़ा बहुत जानते होंगे तो नाम सुना होगा। तो Condenser microphone क्या होता है, कुछ इस तरीके से देखने में लगता है, लेकिन इससे आप समझ नहीं पाओगे क्योंकि लेपल microphone में भी कंडेंसर आ जाते हैं अलग अलग शेप में, तो आप वो नहीं समझ पाओगे। अगर इसके अंदर का स्ट्रक्चर या फिर जो काम करने की इसकी जो विधि है ये आपको बता दे तो थोड़ा बहुत आप समझ पाओगे, ये जरूरी है। तो देखिए इसमें जो होते हैं, इसमें अंदर संधारित की दो प्लेट है जो कि आप कैपेसिटर बोल सकते हो। इसमें दो प्लेटें होती है, एक धन प्लेट एक ऋण प्लेट, इनके बीच में डाई इलेक्ट्रिक पदार्थ भरा होता है। तो क्या होता है कि ये दो प्लेटें होती है, एक प्लेट बाहर की ओर होती है microphone की, जिधर से हम बोलते हैं वो डायाफ्राम से लगा होता है या डायाफ्राम की तरीके कार्य करता था। जब हम बोलते हैं ना इसमें, तो ये जो बाहर की ओर प्लेट होता है डायाफ्राम का काम करता है, वो कंपन करती है, मतलब हिलती है, हमारे जो आवृत्ति निकलती है, मतलब जो भी आवाज़ की आवृत्ति होती है, जो चाहे हम बोल रहे हो चाहे नॉइज हो, तो उसकी आवृत्ति उसमें टकराती है तो वाइब्रेट करती है, तो फिर वो जो दोनों संधारित थी मतलब कैपेसिटर, दोनों के बीच की दूरी घटती बढ़ती रहती है। तो इस घटने बढ़ने से ही वो ऑडियो सिग्नल में बदलता है या ऑडियो को रिकॉर्ड करता है, कितना वाइब्रेट कर रहा है, किस तरीके से वाइब्रेट कर रहा है, उस हिसाब से आपका ऑडियो रिकॉर्ड होता है। लेकिन इसमें जो एक अलग से ताम झाम होता है वो क्या होता है कि अगर आप Condenser microphone को फुल पोटेंशियल पे यूज करना चाहते हो तो इसके जो दो हमने बताया कि जो कैपेसिटर होते हैं धन प्लेट ऋण प्लेट, इनको चार्ज रखना पड़ता है और चार्ज रखने के लिए अलग से आपको इसमें सप्लाई देना पड़ता है जिसको बोलते हैं फैंटम पावर सप्लाई। इसके तहत वो चार्ज होता रहता है तो वो फुल पोटेंशियल पे काम करता है। या फिर आप मतलब ऑडियो कार्ड जिसको साउंड कार्ड बोलते हो वो भी आप लगाकर इसको यूज कर सकते हो, लेकिन वो फुल पोटेंशियल आपको नहीं मिलेगा। या फिर नॉर्मली इसको कंप्यूटर में भी घुसेड़ दोगे तो मतलब कंप्यूटर के मदर बोर्ड में भी रहते हैं साउंड कार्ड, तो उसके काम करेगा, लेकिन फुल पोटेंशियल पे काम नहीं करेगा। अगर इसको पूरा जिस तरीके से ये बनाया गया है, जिस काम के लिए ये बनाया गया, अगर उसको इससे निकालना चाहते हो, इससे काम लेना चाहते हो, तो आपको लिए एक वो जो फैंटम पावर सप्लाई 48 वोल्ट का वो लेना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इसका फुल पोटेंशियल निकाल सकते हो। ये जो microphone होते हैं ये इतना सेंसिटिव होते हैं, इसको आप इस तरीके से मान करो जो ह्यूमन ईयर होते हैं ना, मतलब इस तरीके से होते हैं, मतलब इतना सेंसिटिव कि हल्का फुल्का भी नॉइज आएगा, मतलब अगर आपके बैकग्राउंड में थोड़ा सा भी नॉइज है तो ये पकड़ लेगा, आप धीरे से बोलोगे तो ये पकड़ लेगा, मतलब ये काफी सेंसिटिव होता है। और दूसरी बात, जैसे कि ह्यूमन आई बिल्कुल नेचुरल साउंड पकड़ता है, जैसे कोई भी जैसा बोल रहा हो वैसा ही बोलेगा, ये कि नहीं वो बोल रहा आदमी के तरीके था हमको भैंस के तरीके सुना देगा, तो ऐसा नहीं होगा। तो वो जैसा बोलता है मतलब ओरिजिनल साउंड को ये पकड़ता और नॉइज को पकड़ता। तो आप कहोगे भाई इतना ताम झाम है इसमें, एक तो फैंटम पावर सप्लाई देना पड़ेगा, उसमें अलग सा एक सेटअप बॉक्स लेंगे छोटा सा, फिर ये एक सेंसिटिव भी है और ये थोड़ा बहुत नाजुक भी होता है कि अगर गिर उर गया तो इसमें थोड़ा कैपेसिटर तो है वो टूटने का या फिर डैमेज होने का चांस होता है। तो आखिरकार इतना इसमें प्रॉब्लम है तो हम इसको क्यों यूज करें। तो देखिए इसके यूज करने का जो मेन तरीका है या मेन उद्देश्य है इसको यूज करने का यही है कि इसका सेंसिटिविटी जो कि इसकी प्रॉब्लम है वही इसकी अच्छाई मतलब है। क्यों? क्योंकि आप इसको वहां यूज कर सकते हो एक स्टूडियो में, क्योंकि इसका गेन है ज्यादा और स्टूडियो में बिल्कुल नॉइज नहीं होता, तो इसका गेन ज्यादा होने से आप धीरे से भी बोलोगे तो ये रिकॉर्ड कर लेगा। और ओरिजिनल साउंड जिनको चाहिए कि हमारा ओरिजिनल साउंड ही रिकॉर्ड हो तो उनके लिए है, तो प्रॉपर ये उन लोगों के लिए, क्योंकि अगर आप यूट्यूबर लोग या फिर नॉर्मल जो बाहर शूट करते हैं इंडोर मतलब आउटडोर या फिर छत पर इस तरीके से, तो उनके लिए नहीं है, फिर नॉइज ही आपसे ज्यादा रिकॉर्ड कर लेगा। तो फिर आखिरकार ये है किन के लिए? तो जैसा कि मैंने बताया जिनके पास स्टूडियो है जो कि घर के अंदर मतलब इंडोर बिल्कुल एक अपना स्टूडियो तैयार कर रखे हैं, तो उनके लिए है जो कि सॉन्ग रिकॉर्ड करते हैं घर के अंदर, या फिर यूट्यूबर के लिए जैसे सजेस्ट किया जाता है। जैसे कि आपको पता नहीं है कि ये जो लेपल माइक जो Boya B by M one microphone है, सारे यूट्यूबर लोग सजेस्ट करते हैं, ये भी एक Condenser microphone है, तो सारे लोग सजेस्ट करते हैं कि ये ले लो वो ले लो, मतलब Boya by M one microphone ले लो। तो ये क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें तो नॉइज आता है, तो बिगनर यूट्यूबर के लिए क्यों सजेस्ट किया जाता है? इसलिए सजेस्ट किया जाता है क्योंकि इसमें लाउडनेस ज़्यादा, आप धीरे से भी बोलोगे तो तेज आ जाएगी आवाज़ और ओरिजिनल साउंड रिकॉर्ड होती है। लेकिन हाँ, अगर आप नॉइज़ को काट सकते हो या फिर बैकग्राउंड में आप कंट्रोल कर सकते हो बैकग्राउंड नॉइज़ को, तो काफ़ी अच्छा एक बिगनर यूट्यूबर के लिए सबसे बेस्ट microphone होता है। जैसा कि आप अभी तक जितने भी यूट्यूबर के लिए वीडियो देखे होंगे तो सारे लोग यही microphone यूज करते हैं, Boya B by M one microphone. अब आप बात करोगे कि ठीक है भैया, आप करें कि Boya B by M one microphone एक Condenser microphone है, तो इसको भी तो चलाने के लिए फैंटम पावर की जरूरत है, तो ऐसा नहीं है। देखो, एक ब्लू एथी भी microphone होता है, उसमें भी Condenser microphone है, मतलब वो भी Condenser microphone. लेकिन ये जो चीज होती है ना, वो जैसे कि ब्लू एथी जो microphone होते हैं उसमें यूएसबी प्लग होता है, तो वो कंप्यूटर में डाल देते हैं, वो काम कर जाता है, उसी से वो पावर ले लेता है, या फिर जो अपना साउंड कार्ड होता है कंप्यूटर के मदरबोर्ड में उससे काम चला लेता है। और ये जो microphone जो ये भी कंडेंसर है, Boya B by M one microphone, तो इसको आप मोबाइल में डालते हो तो इसमें तो बहुत छोटे छोटे कैपेसिटर लगे होते हैं, तो इसमें कोई जरूरत नहीं होती उतनी ज्यादा, तो वो हेडफोन जैक से ही ले लेता है। तो इस तरीके से ये मतलब जरूरत तो होती है, लेकिन जो मेन पर्पस होता है सॉन्ग रिकॉर्ड करने के लिए, जो मेन Condenser microphone होता है उसको चलाने के लिए या उसके फुल पोटेंशियल पे चलाने के लिए आपको फैंटम पावर की सप्लाई लेनी चाहिए। और इस तरीके के microphone गेमिंग या फिर आप इक्विपमेंट जैसे ढोलक, तबला, पियानो, ये सबको रिकॉर्ड करना चाहते हैं क्योंकि इसकी ओरिजिनल साउंड हमें चाहिए, तो इस तरीके के आप रिकॉर्ड करने के लिए आपको इस तरीके के ही microphone की जरूरत होती है। अब दूसरे microphone के टाइप की बात करें तो ये एक डायनेमिक microphone है, ये भी काफी फेमस microphone है। ये कुछ इस तरीके से दिखता है, लेकिन ये भी आपको लेपल माइक में आ जाएंगे, अलग अलग शेप में आ जाएंगे। तो इसके भी थोड़ा क्रिया करने की विधि देख लेते हैं क्योंकि उससे ज्यादा समझ में आएगा। तो इसके क्रिया करने की विधि इस तरीके से होती है, जैसा कि आप साउंड देखते हो ना, चुंबक होते हैं, उसमें डायाफ्राम होते हैं, कॉइल होते हैं, तो ये उसी के तरीके काम करता है। जैसे कि साउंड क्या होता है, इतने ही सिस्टम होते हैं, वो साउंड फेंकने का काम करता है, मतलब बाहर निकालने का काम करता है, बस साउंड लेने का काम करता है। इसमें कुछ अलग तरीके का मैकेनिज्म बस कर दिया जाता है। इसका जो काम करने का सिद्धांत है वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि चुंबक के चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है, और जब हम उसके मतलब अगल बगल जब उस एक कॉइल को मूव कराते हैं या फिर चुंबक को, दोनों में से किसी को मूव कराते हैं, तो जो चुंबक के चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड होता है उसमें क्रॉस उत्पन्न होता है, जिससे कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड उत्पन्न होता है। तो उसी से हम ऑडियो को रिकॉर्ड कर लेते हैं। जैसा कि ये इस तरह के microphone में जो बाहर के डायाफ्राम होते हैं, डायाफ्राम से कॉइल लिपटा होता है और पीछे चुंबक होता है। तो जब हम बोलते हैं ना तो डायाफ्राम वाइब्रेट करता है तो उसके पीछे कॉइल लगी होती है इसके साथ, तो वो भी वाइब्रेट करती है। तो चुंबक के जो मैग्नेटिक फील्ड होता है उसमें वाइब्रेशन इसका होता है, मतलब आगे पीछे मतलब मूवमेंट यहाँ पर हो गया। तो इस तरीके जो इलेक्ट्रिक फील्ड उत्पन्न होता है उसी से हमारा ऑडियो रिकॉर्ड हो जाता है। ये microphone होता है जो काफी स्टडी होते हैं, मतलब काफी मजबूत बनाए जाते हैं। मतलब उसमें होता था कंडेंसर में कि गिर गया तो खराब होने का, इसमें वैसा चांस नहीं होता है कि गिर गया तो खराब हो जाएगा। ये सस्ते भी होते हैं। इसमें आपको बाहरी जो हमने कहा था फैंटम पावर सप्लाई चाहिए अड़तालीस वोल्ट का, वो सिर्फ उसमें Condenser microphone में, इसमें कोई जरूरत नहीं होती क्योंकि इसमें मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक के चारों तो हमेशा फील्ड बना ही रहेगा। मूवमेंट कब होगा, जब वो आप बोलोगे तो हमेशा ऑडियो को रिकॉर्ड करेगा, कोई भी बाहरी फैंटम पावर इस तरीके के पावर की कोई जरूरत नहीं होती है। लेकिन जो इसकी गेन होती है ना, जैसे हमने बोला था कि Condenser microphone में बहुत धीरे से बोलोगे तो गेन कर लेगा, मतलब बहुत ज्यादा पकड़ता है, लेकिन इसमें वो गेन नहीं होता, इसमें गेन कम होता है और आसपास के ही मतलब वॉइस को ज़्यादा पकड़ता है, तो इसमें नॉइज़ थोड़ी कम आती है उसकी अपेक्षा, तो इसमें थोड़ा तेज बोलना पड़ता है। और ये जो microphone होते हैं वो उतना ओरिजिनल की ओर नहीं जाते, मतलब हाँ ठीक ठाक आपका ऑडियो रिकॉर्ड कर देगा, लेकिन जैसे कि Condenser microphone बिल्कुल ओरिजिनल, क्योंकि उसी के लिए वो जाना जाता है, वो अगर ना रहे तो वो तो बिल्कुल बेकार हो गया Condenser microphone, तो वो तो बिल्कुल ओरिजिनल लेता है, लेकिन ये थोड़ा उससे नीचे रहता है, ये भी ओरिजिनल की ओर रहता है लेकिन थोड़ा सा नीचे रहेगा, और थोड़ा बहुत आपके जो आवाज़ के टोन है या जो भी आप इक्विपमेंट को रिकॉर्ड करते हो उसका टोन थोड़ा सा चेंज कर लेगा। लेकिन अब कहोगे आखिरकार ये बनाया किन लोगों के लिए, तो आप यूट्यूबर हो तो आप यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आप इस तरीके के microphone थोड़ा ना यूट्यूब वीडियो के लिए यूज कर सकते हो, बिल्कुल भद्दा लगेगा। लेकिन लेपल microphone में भी आपको मिल जाता है डायनेमिक microphone, या फिर और कोई शेप में अगर मिलता है तो वो आप यूज कर सकते हो डायनेमिक microphone में, अगर आप यूट्यूबर हो तो अपने वीडियो बनाने के लिए। तो इस तरीके के जो microphone होते हैं काफी मतलब उन लोगों के लिए सही है जो लाइव परफॉर्मेंस करते हैं। जैसा कि आप जानते हो जो कि डांस इंडिया डांस या फिर कोई भी परफॉर्मेंस हो गया जिसमें ऑडियंस आगे खड़ी हो और आप माइक लेकर आप कुछ परफॉर्म कर रहे हो, तो उसमें आप जानते हो कि ऑडियंस की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, मतलब थोड़ी बहुत आ जाएगी कोई बात नहीं, लेकिन आपकी ज़्यादा आवाज़ आनी चाहिए, उसमें ज़्यादा तेज भी बोलना पड़ता है, अगल बगल का साउंड रिकॉर्ड करता है, तो फिर जो परफॉर्मेंस कर रहा उसी की ऑडियो ज़्यादा आती है। और इस तरीके के microphone को आप यूट्यूब वीडियो के लिए या फिर गेमिंग के लिए मतलब या फिर इक्विपमेंट को रिकॉर्ड करने के लिए जो कि तबला उबला ये सब होते हैं वहां पर किनारे रख दोगे, वहीं अगल बगल का ही रिकॉर्ड करेगा, शोरगुल जो होगा वो नहीं रिकॉर्ड करेगा। फिर आप यूट्यूब वीडियो के लिए रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन बस इस टाइप का नहीं, लेपल माइक में मिल जाता है आपको डायनेमिक microphone या कोई और शेप में मिल जाता है जो कि यूट्यूब वीडियो में देखने में अच्छा लगे, तो उस तरीके के microphone आप डायनेमिक में जा सकते हो। लेकिन बस इतना ध्यान रखना कि इसको बहुत पास रखना पड़ेगा, अगर आप यूट्यूब वीडियो में लेपल माइक भी लोगे तो बिल्कुल पास रखना पड़ेगा और आपको थोड़ा तेज बोलना पड़ेगा, तो ये इसमें एक ड्रॉबैक है तो आपको झेलना ही पड़ेगा, क्योंकि सबकी अपनी अपनी एक खास बात होती है और बुरी बात होती है। अब तीसरा microphone की बात करते हैं, ये भी थोड़ा बहुत फेमस microphone है, ये है शॉटगन माइक। तो शॉटगन माइक क्या होता है, ये लंबा तरीके गन की तरीके होता है, जैसा नाम से ही आपको पता लग रहा होगा, तो गन की तरीके होता है शॉटगन, कुछ इस तरीके से बहुत वेरायटी की इसमें आती है। तो इसमें क्या होता है कि सबसे पीछे microphone लगे होते हैं, छोटा सा ही होता है और वो भी डायनेमिक microphone के तरीके काम करता है। लेकिन ये जो आगे रिफिल लगी होती है इतनी दूर, ये क्या काम करता है, जैसा कि इसका नाम है शॉटगन माइक, मतलब ये आगे की ही बस रिकॉर्ड करता है, मतलब बिल्कुल केंद्रित ये ऐसे, तो इस तरीके के ये रिकॉर्ड करता है। और इसमें जो रिफिल होता है किसी में छोटा रहेगा, किसी में बड़ा, किसी में और बड़ा, तो इसका क्या काम होता है, रिफिल काम ही करता है कि आगे जो शॉटगन microphone होते हैं उसको घटाने बढ़ाने का। आप इसमें रिफिल भी चेंज कर सकते हो, अगर बहुत अच्छी क्वालिटी का लाखों करोड़ों के या फिर मतलब उतना ऊपर ना जाओ, मतलब लाखों में अगर microphone है तो उसका रिफिल भी चेंज कर सकते हो आगे का। उस रिफिल को जैसे इतना छोटा है तो 170 डिग्री ले रहा है, मान के चलो इतना छोटा होगा, और केंद्रित करेगा 100 डिग्री पे आ जाएगा, और इतना लंबा है मतलब अगर वो रिफिल, तो वो शॉटगन के रिफिल को भी आप चेंज करके आप अपने मतलब ऑडियो को केंद्रित कर सकते हो। मतलब अगर हम एक यूट्यूबर है तो हम बिल्कुल चाहते हैं कि बस इतना दूर से रिकॉर्डिंग जाए, तो आप वो कर सकते हो। लेकिन अब बात करते हैं कि इस तरीके के microphone कौन लोग यूज करते हैं भाई, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है ब्लॉगर के लिए। जो भी ब्लॉगर होते हैं, जानते हो कि आप वो बाहर घूम घूम के ब्लॉगिंग करते हैं, तो उनको पूरा बाहर का शोरगुल नहीं चाहिए, अपना ही ऑडियो चाहिए, तो वो शॉटगन microphone यूज करते हैं। जैसा कि आप जानते हो मतलब।
इंडिया के सभी बड़े यूट्यूबर जो ब्लॉगर हैं या फिर ब्लॉगिंग जो भी करता है उसके मन में यही रहता है कि हम एक शॉटगन माइक लेंगे, क्योंकि वो आगे का ही ऑडियो रिकॉर्ड बिल्कुल प्रोफेशनल ऑडियो रिकॉर्ड होता है बाहर, मतलब आप इंडोर नहीं हो बाहर आउटडोर हो तो भी बिल्कुल प्रोफेशनली ऑडियो रिकॉर्ड करता है। या फिर आप फिल्म मेकिंग में हो तो जानते हो कि फिल्म मेकिंग में आप फिल्म शूट कर रहे हो तो बहुत भीड़ लग जाती है किनारे किनारे, तो उन सब का आवाज़ ना आए, जो फिल्म में आप जो बोल रहे हो उसका ऑडियो आए वो भी क्लियर आए, नॉइज ना आए, तो उसके लिए भी इस microphone का उसमें और थोड़ा जो गन होते हैं और बढ़ा दिया जाता था कि और केंद्रित कर दे, जो बोल रहा है सिर्फ उसी के मुंह में जाकर मतलब वहीं चला जाए और वो बोले तो वो रिकॉर्ड कर ले। इस तरीके से इसका यूज किया जाता है सबसे ज्यादा ब्लॉगिंग और फिल्म मेकिंग में, मतलब प्रोफेशनल कामों में इसका यूज किया जाता है। काफी महंगे महंगे भी आते हैं, मतलब सबसे ज्यादा महंगे इसी तरीके के microphone आते हैं। और एक और microphone होता है जो समझ सकते हो इसी तरीके के microphone, जो कि मैंने शॉटगन माइक बताया उसी तरीके, मतलब उसी का एक भाई है जिसको बोलते हैं बूम माइक। तो ये बूम माइक नॉर्मली ऐसे आपको देखने को मिला है, जब पिक्चर शूट होती है ना तो वहां पर बूम माइक एक जानते हो कि एक डंडा लेके इस तरीके से खड़े रहते हैं, जो मतलब पिक्चर में बोलता है वहां पर बहुत दूर से एक बंदा खड़ा रहेगा, microphone जाके उसके मुंह पे लटका रहेगा। तो इसकी वही खास बात है जो कि शॉटगन microphone की होती है, मतलब उसमें थोड़ा बहुत कस्टमाइज किया जाता होगा या फिर और भी केंद्रित किया जाता होगा कुछ उस तरीके से जो कि उनके काम को पूरा कर सके। तो ये आपको नॉर्मली देखने को नहीं मिले, वो बस पिक्चर हो या बहुत ही प्रोफेशनल कामों के लिए ये बूम माइक यूज किए जाते हैं। और इस तरीके के और भी microphone होते हैं, रिबन microphone और भी, जिनका आपने नाम भी नहीं सुना होगा, ना कि आपको कभी जरूरत पड़ेगी, तो और भी अभी बात करनी है उसको देख लेते हैं। अब तो आपने microphone सुन लिया, लेकिन इसके जो एक पैटर्न होता है, मतलब किधर से ऑडियो रिकॉर्ड करता है, आगे से पीछे से, दाएं से बाएं से, आगे से कितना करता है, पीछे से कितना करता है, इस तरीके से एक इसका पैटर्न होता है जिसको बोलते हैं पिकअप पैटर्न। तो पिकअप पैटर्न को इस तरीके से देखिए, आपको कुछ इंपॉर्टेंट पिकअप पैटर्न आपको मिल जाएंगे, मतलब बहुत तरीके के होते हैं, जैसे कि ओमनी डायरेक्शनल होता है, कार्डियोइड पिकअप पैटर्न होता है, सुपर कार्डियो पिकअप पैटर्न होता है, बाई डायरेक्शनल पिकअप पैटर्न होता है। ये इसको एट पिकअप पैटर्न भी बोल सकते हो क्योंकि इसमें एट टाइप का देखने में लगता है इस तरीके से। तो इसका काम क्या होता है, पिकअप पैटर्न मतलब जो पिकअप करेगा ये किस तरीके से करता है। जैसे कि बात करें ओमनी डायरेक्शनल की, जैसे कि आप ये बोया microphone है, ये ओमनी डायरेक्शनल है, मतलब ये चारों बगल से, मतलब ना इधर से छोड़ेगा ना उधर से छोड़ेगा, सारे बगल से पकड़ेगा मतलब ऑडियो की, इसलिए इसमें थोड़ा नॉइज आता है और चारों बगल से आता है। तो इस तरीके के microphone जैसे कि ये हो गया जो कि omni directional Boya B by M one condenser microphone में भी आता है, मतलब कोई भी तरह के microphone में ये पिकअप पैटर्न लगा कर दे सकते हैं आपको। तो वो आप जब परचेस करोगे तो आप देख सकते हो कि इसमें किस तरीके के पिकअप पैटर्न है, या फिर आप एक ही मोबाइल फोन में, जैसे ब्लू एथी की microphone है तो उसमें एक ही microphone में बहुत सारे तरह के पिकअप पैटर्न है। आप स्विच से घुमा सकते हो कि हमें आगे की microphone मतलब आगे का आवाज सुनना है सुपर कार्डियो, अगर हमें आगे और पीछे की आवाज लेना है तो बाई डायरेक्शनल मतलब एट वाला। तो इस तरीके से बहुत सारे पिकअप पैटर्न होते हैं इतने सारे, मतलब जैसे कि आप जानते हो इसका यूज सबसे ज्यादा जैसे कि आप हवाई जहाज चलाते हैं जो लोग, जो पायलट होते हैं वहाँ पर जेट इंजन की आवाज़ जानते हो इतनी होती है कि वहाँ पर तो आपकी आवाज़ की नामो निशान ना हो, लेकिन वहाँ पर भी उनकी ऑडियो रिकॉर्ड होती है और वहाँ से सिग्नल भेजी जाती है जो कि पायलट बोलते हैं। तो वहाँ पर इसी तरीके के कुछ सेटअप का यूज किया जाता है। पिकअप पैटर्न, एक से अधिक पिकअप पैटर्न को किस तरीके से मतलब इंजीनियरिंग करके वहाँ पर पिकअप पैटर्न को ही यूज किया जाता है, जिससे कि उनके पास मतलब जो बोलते हैं वहीं का बस ऑडियो रिकॉर्ड कर लेता है और दुनिया में क्या चल रही है उसकी कोई जरूरत नहीं। इस तरीके से पायलट की ऑडियो रिकॉर्ड होती है। बात करते हैं कि बहुत सारे लोग बोलते हैं lapel mic, collar mic, lavalier mic होती है, ये सारे क्या होता है? तो ये सारे का मतलब वही होता है कॉलर माइक, जो कि कॉलर पे लगाए जाते हैं, बस सिंपल। इसी को लेपल, कॉलर, लेवेलियर जो भी बोल दो इसी को बोलते हैं, और कोई भी कंफ्यूजन नहीं रखना। अब आप करोगे कि सारा बात तो आपने कर दिया, लेकिन एक microphone के बारे में बात नहीं किया जो कि बहुत फेमस है, जो कि आप जानते हो Zoom H one, H five, H one, इस तरीके से बहुत सारे microphone आते हैं जूम के, तो इसके बारे में क्यों नहीं बात किया? तो ये एक microphone तो है, लेकिन एक हैंडी रिकॉर्डर है, इसके बारे में बात करते हैं। ये एक हैंडी रिकॉर्डर है, ये एक ऐसा microphone, ये मल्टी फंक्शनल है, मतलब एक ऑलराउंडर है। ये तो microphone के तरीके काम करेगा, एक हैंडी रिकॉर्डर के तरीके भी काम करेगा, मतलब कि इसमें एक माइक्रो मतलब मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हो, फिर जो आप रिकॉर्ड करोगे इसी में सेव हो जाएगा, कोई भी तार कोई भी नहीं काम, वायरलेस भी यूज कर सकते हो, जेब में रख लिया, उसमें एक लेपल माइक भी डाल के यहाँ पर लगा लिया, तो उस तरीके से भी काम करेगा, वायरलेसली भी काम करेगा, या फिर वो भी जरूरत नहीं तो बस बाहर निकल जाओ किसी के सामने मुंह पे, हाँ बोलिए भाई, हाँ आपको क्या चाहिए, तो इस तरीके से भी आप यूज कर सकते हो। और इसमें बहुत सारे फंक्शन मल्टी मतलब बहुत सारे फंक्शन देखने को मिलता है, जैसे आप गेन कम कर सकते हो, नॉइज कम कर सकते हो, रिकॉर्डिंग का गेन, मतलब बहुत सारी चीज़ें इसमें मिल जाती है। microphone को आप लाइव रिकॉर्ड मतलब जो रिकॉर्ड कर रहे हो उसको आप अलग हेडफोन में सुन भी सकते हो, मतलब इसमें मल्टी फंक्शनल आप काम होता है। इसको हैंडी रिकॉर्डर बोलते हैं, मतलब आप हाथ में लेकर कहीं भी जा सकते हो और रिकॉर्ड कर सकते हो और इसी में सेव कर सकते हो, आपको कोई जरूरत नहीं। लेकिन फीचर्स के मामले में दुनिया भर की फीचर मिल जाते हैं, जो आप चाहोगे। यूएसबी microphone अगर बनाना चाहो तो यूएसबी microphone बन जाएगा। तो आखिरकार ये किन लोगों के लिए अब बात करते हैं, तो ये है यूट्यूबर के लिए। अगर आप यूट्यूब वीडियो बनाते हो तो आपके लिए ये बेस्ट हो सकता है, क्योंकि उसमें अगर आप लाइव स्ट्रीमर हो तो लाइव स्ट्रीम भी कर सकते हो, क्योंकि ये कंप्यूटर के साथ यूएसबी के साथ आराम से जुड़ जाता है। या फिर आप गेमर हो तो इस तरीके के यूज के लिए आप जूम के इस microphone के लिए जा सकते हो, काफी यूजफुल होता है, काफी मतलब मल्टी फंक्शनल ये काम करता है। अब यूट्यूबर भाई लोगों के लिए थोड़ी सी एक और बात कर दे कि यूट्यूबर हो आप तो सबसे पहले कौन सा microphone लेना चाहिए, मतलब एक सीरीज की कौन कौन से सीधे आगे बढ़ना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले आपके मोबाइल फोन के जो मतलब microphone है, मतलब बिल्कुल अगर पैसे नहीं है सौ दो सौ तीन सौ मतलब आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो मोबाइल के microphone में कैमरा है और उसी में microphone है, उसी से रिकॉर्ड कर लो, आवाज रिकॉर्ड हो गया। लेकिन अब थोड़ा ऊपर बढ़ना है, तो ऊपर बढ़ने के लिए थोड़ा आपको दूर भी जाना पड़ेगा। मान लो थोड़ा दूर जाओगे तो जानते हो जो मोबाइल के microphone होता है वो थोड़ी दबने लगेगी, तो उसके लिए आप ईयरफोन यूज कर सकते हो। मान चलो वहां पर ईयरफोन लगा दिए तो थोड़ी तो डिस्टेंस बढ़ेगी। अभी microphone मोबाइल में था, अब microphone यहाँ आ गया, तो थोड़ी डिस्टेंस तक आप कवर कर सकते हो। लेकिन थोड़ी और डिस्टेंस जानी है, थोड़ी और अच्छी microphone, तो एक जेनरिक microphone होता है, ऐसे नॉर्मली हम नहीं इसको सजेस्ट करेंगे, लेकिन हाँ एक जेनरिक microphone होती है उसकी थोड़ी वायर और लंबी होती है, तो वो थोड़ा प्रोफेशनल लगता है, क्योंकि कॉलर माइक होता है, लेवेलियर microphone होता है, लेपल माइक्रोफोन जो भी बोलो, तो वहां लगा के फिर कुछ यहाँ तक आ सकते हो, तो यहाँ तक आने से थोड़ी और दूरी तक आप डिस्टेंस पैदा कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद जो सजेशन है वो है Boya B by M one microphone. भले ये Condenser microphone नॉइज आएगा, लेकिन अगर आप नॉइज को कंट्रोल कर लेते हो आइट साइड, मतलब रात में शूट करते हो या फिर ऐसा सेटअप है आपके पास, अगर बिगनर के पास तो ऐसा सेटअप नहीं होता, लेकिन अगर आपके पास है या फिर बैकग्राउंड नॉइज को कंट्रोल कर लेते हो, रात में शूट करते हो, रूम वूम की खिड़कियां, पंखे, एसी सब बंद कर लेते हो, तो आपके लिए सबसे बेस्ट microphone है ये Boya B by M one microphone. और ये काफ़ी सस्ते से छः सात सौ आठ सौ में मिल जाते हैं। इसके बाद आपको क्या लेना चाहिए अगर आपने यूट्यूबर में इस लेवल तक भी चले गए कि हमने बोया microphone यूज कर लिया, अब इसके बाद क्या लेना चाहिए? इसके बाद आप Condenser microphone, मतलब उस समय तक आपका सेटअप भी बन गया होगा, स्टूडियो टाइप का होगा, नॉइज भी नहीं आती होगी, तो आप Condenser microphone के लिए जा सकते हो। और फिर एक बैकअप के लिए आप जूम एच वन microphone ले सकते हो, जो कि मतलब ओवरऑल सारे काम कर देंगे आपको, लाइव स्ट्रीम, यूट्यूब वीडियो या बैकअप का काम करेंगे, या बाहर आपको शूट कर रहे हो तो बाहर आपकी रिकॉर्डिंग कर लेगी, या फिर यूएसबी microphone का काम कर लेगी, वायरलेस microphone का काम कर लेगी, मतलब ओवरऑल सारे microphone के काम कर लेगी। तो यहाँ तक आप जैसे जाओगे तो आपको खुद बहुत सारे मतलब पता हो जाएंगे। फिर अगर आप ब्लॉगिंग करना चाहते हो फिर शॉटगन माइक ले सकते हो। बस यही microphone तक आप यूट्यूब वीडियो बना सकते हो, या फिर उस समय तक जाओगे तो फिर शॉटगन माइक लाखों हजारों तक आते हैं, वो भी ले सकते हो। तो वो तो बात की बात है, वहां तक जाओगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि microphone कितने तरीके के होते हैं, कौन सा लेना चाहिए। ये था पूरा सजेशन या बाइंग गाइड या नॉलेज पर्पस से लिए वो जो microphone से रिलेटेड। लेकिन इसी तरीके के एक मैंने वीडियो बनाया था ट्राइपॉड बाइंग गाइड के कितने तरीके के ट्राइपॉड होते हैं। अगर आपको वो वीडियो देखना है या ट्राइपॉड से रिलेटेड नॉलेज लेना तो नीचे एक डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उसमें मैंने ट्राइपॉड को पूरा एक्सप्लेन किया है, तो आप उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। ट्राइपॉड से रिलेटेड पूरा ज्ञान आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और सेंड, मतलब दूसरे को शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरीके की जब वीडियो लाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपको किसी तरीके का कंफ्यूजन, नीचे कमेंट बॉक्स का लिंक दिया हुआ है, आप वहां पर कमेंट कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन का यूज करके मैंने इंस्टाग्राम का लिंक दे दिया, वहां से आप कुछ अलग तरीके के कुछ क्वेश्चन है तो आप इंस्टाग्राम पर भी आ सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।